हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava. आज हम बात करने वाले हैं रेजोल्यूशन 2024 के बारे में। जब भी नया साल आता है तो आप आए दिन देखते हैं कि लोगों के अंतर्गत एक विचारधारा रहती है कि हम अगले साल ये करेंगे, अगले साल हम ये बदलाव कर लेंगे। और विश्व भर में इसके ऊपर काफ़ी रिसर्च होती है, अलग-अलग तरह के इस पर स्टडीज़ आती हैं कि लोग जो हैं अगले आगामी वर्षों में क्या करने वाले हैं। इसी को रेजोल्यूशन कह दिया जाता है या संकल्प कह दिया जाता है। तो आज हम इस सेशन में क्या कोई संकल्प लेंगे या कोई रेजोल्यूशन की बात करेंगे। तो जब इतने सारे लोग अलग-अलग तरह के रेजोल्यूशन ले रहे हैं तो एज अ UPSC एस्पिरेंट हमें भी तो कुछ रेजोल्यूशन लेने चाहिए, हमें भी कुछ संकल्प लेने चाहिए। तो हमारे लिए क्या हो वो बेहतर संकल्प जो हमारे 2024 को बेहतर बना सके, हमारी तैयारी को और ऊपर ले जाया जा सके। तो बहुत ही कम शब्दों में आज हम बात करने वाले हैं रेजोल्यूशंस पे, संकल्प पे। तो सबकी अलग-अलग लिस्ट है। अगर फोर्ब्स की लिस्ट की बात करें, एक बहुत बड़ी संस्था है जो अलग-अलग तरह के डेटास प्रोवाइड करती है, उसके अनुसार 2024 में जो सबसे ज़्यादा लोगों ने संकल्प लिए हैं, या इसी को आप कह दें ये रेजोल्यूशंस हैं या संकल्प हैं, वो क्या हैं विश्व भर में। ये 2024 के लिए मैं एकदम ऑथेंटिक डेटा आपको बता रहा हूं। इसमें 48% लोगों ने फिटनेस पर ध्यान देने को कहा है कि भाई ऐसे आप देखेंगे कई लोग जिम वगैरह ज्वाइन करेंगे। कई लोगों ने फाइनेंस को इंप्रूव करने को कहा है कि भाई हम इस साल अच्छे से कार्य करेंगे जिससे हमारी वित्तीय स्थिति अच्छी हो सके। कई लोग कहते हैं कि मेंटल हेल्थ हमें अच्छी करनी है, हमारा मानसिक स्वास्थ्य जो है उसको बेहतर करना है। कई लोगों ने लूज वेट करने के लिए बात करी है कि हम अपना वजन कम करेंगे। कई लोगों ने डाइट के लिए इंप्रूव किया है, कई लोगों ने ट्रैवल कर लिए किया है। तो ये सारे तो भाई आम लोगों के लिए हो गए। एज अ UPSC एस्पिरेंट हम क्या करें? तो UPSC Aspirants के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो रेजोल्यूशन होने चाहिए, आज मैं उन पर थोड़ी सी मैं बात करूंगा, क्योंकि अब हम 2023 के अंत में ही हैं, 2024 हमारे सामने ही है। तो 2024 में हम क्या ऐसे स्टेप्स लें जो हमारे हमें एक बेहतर एस्पिरेंट बनने में मदद करे, हम UPSC एग्जाम को क्रैक करने में मदद करे। सबसे पहली चीज़ है कि भाई इस एग्जाम के लिए तो हमें तीन चीज़ें डन करनी ही हैं, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू। तीनों के अलग-अलग मिजाज हैं और अलग-अलग तरह की अपेक्षाएं हैं। तो हम ऐसा क्या संकल्प लें कि ताकि हमारा आगामी वर्ष और बेहतर हो सके, हम इस वर्ष जैसे थे हम उसमें और सुधार कर सकें। तो आप लोगों के लिए कुछ मेरे सुझाव हैं, आपके अपने भी हो सकते हैं। तो जो मेरी तरफ से आप रेजोल्यूशन ले सकते हैं, सबसे पहले रेजोल्यूशंस में स्टार्ट विथ स्मॉल टारगेट्स।
सबसे पहले अपने लिए छोटे-छोटे लक्ष्य निर्धारित करिए। वो लक्ष्य क्या होने चाहिए? जैसे आप इतने सारे सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हैं, प्रीलिम्स में, मेंस में, इंटरव्यू के लिए भी आपको करंट अफेयर्स प्रिपेयर करना होता है, तो आप जब भी ध्यान दें तो आप बहुत लंबी प्लानिंग मत करें। आप अभी से इस चीज़ पर विशेष ध्यान दें कि आप छोटे टारगेट, लक्ष्यों को बहुत छोटा बनाकर रखें। यानी आप जैसे प्लानिंग करें तो भाई एक दिन की प्लान करें। देखिए ब्रॉड लेवल पे तो आपको करना ही है, लेकिन आप जब माइक्रो लेवल पे बात करें कि जैसे आपने कोई सब्जेक्ट उठाया है तो आज उस सब्जेक्ट में आप कितना पढ़ेंगे, आप उसकी प्लानिंग करिए। आप बहुत लंबी लंबी प्लानिंग मत करिए कि हम साल भर में या छह महीने में इस चीज़ को खत्म कर देंगे, क्योंकि जब तक आपका दिन बेहतर नहीं होगा आपका सप्ताह बेहतर नहीं होगा, और आपका सप्ताह बेहतर नहीं होगा तो आपका महीना बेहतर नहीं होगा, तो आप रोजाना पिछड़ते जाएंगे। तो आप सबसे पहले अपने दिन पर ध्यान दीजिए। आप उस दिन को मैनेज अगर अच्छे से कर रहे हैं तो आप वीक को बहुत आसानी से मैनेज करेंगे, अगर वीक को कर रहे हैं तो मंथ को, और मंथ करा तो पूरा साल आपका अच्छे से मैनेज होगा। तो इसलिए छोटे टारगेट्स बहुत ज़रूरी हैं। बहुत बड़ी बड़ी महत्वाकांक्षाएं नहीं, लेकिन छोटे रेजोल्यूशंस पर ध्यान दीजिए। मतलब आपका संकल्प ये हो कि हम हमारा रोजाना जो जीवन है उसमें हमारा कहीं टाइम वेस्ट हो रहा है, हम सोशल मीडिया पर ज़्यादा रह रहे हैं, हम दोस्तों से ज़्यादा बात कर ले रहे हैं, हम बहुत सारा समय खराब कर दे रहे हैं, तो उस पर ध्यान दीजिए। ऐसा रेजोल्यूशन लीजिए कि हमारा एक दिन और बेहतर हो जाए, जो आज था उससे बेहतर हो जाए। दूसरी चीज़, हम ये संकल्प लें कि भाई हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे। जब भी हम टॉपिक्स पढ़ेंगे तो टॉपिक पढ़ने के बाद हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। एमसीक्यूज लगाइए, पीवाईक्यूज लगाइए, इनको अपने अभिन्न हिस्सा बना लीजिए। देखिए कोई भी चीज़ को आदत बनने में लगभग 21 दिन लगते हैं। जब आप कोई भी चीज़ को एक ही समय पर लगातार 21 दिनों तक करते हैं तो वो आपकी हिस्सा हो जाता है आपकी हैबिट का। तो आपकी अगर हो सकता है कि आप जो है पढ़ने में काफ़ी संकोच होता हो या बैठने के बाद मन नहीं लगता हो, तो कुछ अपने लिए टारगेट्स फिक्स करिए। छोटे टारगेट्स तो एक दिन के लिए तो करना ही है, लेकिन ऐसे जैसे मान लिया जाए आप चार घंटे नहीं पढ़ पा रहे हैं, तीन घंटे नहीं पढ़ पा रहे हैं, लेकिन UPSC की मांग एटलीस्ट ये तो है कि आप डेढ़ घंटे तो लगातार पढ़ें, क्योंकि यहाँ पर आपको एग्जाम में भी तीन घंटे तो पेपर ही लिखना होता है। तो एटलीस्ट हम शुरुआती दौर पर एक से डेढ़ घंटे से शुरू करें। तो एक से डेढ़ घंटा किसी भी दिन में लगातार पढ़ने का प्रयास करिए। अब इसमें अगर आप छोटे छोटे ब्रेक्स लेंगे तो ये एग्जाम थोड़ा टफ पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज, लगातार पढ़ने की प्रैक्टिस के लिए पहले आपको अपना मन बनाना होगा। मन बनाने के बाद खुद को टारगेट देना होगा। तो ऐसा कुछ निर्धारित करिए कि एक से डेढ़ घंटे बैठेंगे, 21 दिन तक कोई समय निर्धारित कर लीजिए और डेली पढ़िए। और डेली पढ़ने के बाद फिर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना चालू करिए। ये सबसे महत्वपूर्ण है। अगर आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपका चांसेस एग्जाम में क्वेश्चन सही करने का लगभग 80% बढ़ जाता है। तो ये एक छोटा सा रेजोल्यूशन ले लो, एक संकल्प ले लो कि हम आगामी वर्ष में प्रैक्टिस जरूर करेंगे। क्वेश्चन जो भी हम टॉपिक पढ़ेंगे हम प्रयास करेंगे कि जितने भी हम खोज सकते हैं वो प्रश्न ले लें। टेस्ट सीरीज अगर हमारे पास है तो हम उससे रोजाना प्रैक्टिस करें, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को देखा है जो पी टू आई बैचेस में हैं, जो एस आई पी बैच में भी हैं, वो क्लास तो ले रहे हैं लेकिन क्लास के बाद क्वेश्चंस नहीं लगाते हैं। और ये अमूमन देखा जाता है कि लोगों को पढ़ने में बड़ा मजा आता है, जब उनकी परीक्षा होती है तो वो भागने लगते हैं। तो आप ये लीजिए, हो सकता है ये पेनफुल हो, ये आपके लिए जगाने वाला हो, हो सकता है कि आपको शुरुआत में प्रश्न ना बने, लेकिन अगर आप लगातार प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आप में सुधार होगा ही होगा। तो सिर्फ आप ये दूसरी चीज करिए। तीसरी चीज आप यहां पर यह करना है कि आपको भी अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है, यानी ऐसा नहीं हो कि आप सिर्फ पढ़ाई में रह जाएं और अपने स्वास्थ्य पर ध्यान ना दें। तो इसको भी अपने एक रूटीन का एक अभिन्न हिस्सा मानकर चलिए, क्योंकि आप स्वस्थ रहेंगे तो आप बेहतर परफॉर्म कर पाएंगे, आप ज़्यादा लंबे समय तक चीज़ें कर पाएंगे, क्योंकि आपको एक लंबी जर्नी के तौर पे गुजरना है। प्रीलिम्स में इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, मेंस के सब्जेक्ट एक साथ पढ़ने हैं, फिर इंटरव्यू के लिए भी बहुत एक लंबी जर्नी होती है। तो इसीलिए आपके हेल्थ अगर आपके साथ नहीं होगी, आप हर दस दिन में कुछ इस तरीके से एक्सट्रीम पढ़ने बैठ गए कि भाई बारह घंटे तेरह घंटे आपकी नींद ही नहीं पूरी हो रही है, आप खाना ही नहीं खा रहे हैं, आप वीक होते जा रहे हैं, तो भाई बाकी चीज़ें भी आपके शरीर पे असर करेंगी और आप तैयारी नहीं कर पाएंगे। तो हेल्थ को आप भी प्रायोरिटी पर रखें जैसे दुनिया के सारे लोग रख रहे हैं, लेकिन आपके हेल्थ का मेन फंक्शन ये है कि आप उससे क्या प्रयोग कर पाएं, अपनी UPSC जर्नी को बेहतर कर पाएं। तो पहला मेरा यही है कि स्मॉल टारगेट्स बनाइए। दूसरी चीज़ है कि क्वेश्चंस को लगाइए, एमसीक्यूज को लगाइए, पीवाईक्यूज को लगाइए। और पीवाईक्यूज में यहाँ पर सिर्फ जो है हम बात प्रीलिम्स के पेपर की नहीं कर रहे हैं, तो ये थोड़ा सा आप लोगों के लिए टफ हो सकता है, लेकिन इसमें मेंस की भी बात होगी और ये मेंस पर तब होगा जब आप टॉपिक क्लैरिटी से पढ़ेंगे। तो जो पढ़ें उसको मानकर चलें कि जब तक हम किसी टॉपिक पर अच्छे से कमांड नहीं कर लेते हैं तब तक हम क्या नहीं करेंगे, हम उस टॉपिक को नहीं छोड़ेंगे और आगे नहीं बढ़ेंगे। तो कोई भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं तो सबसे पहली चीज़ उस पर क्लैरिटी होना ज़रूरी है। क्लैरिटी जितनी बेहतर होगी उतने अच्छे से आप उस चीज़ को कवर कर लेंगे। तो ये एक विशेष तौर पर आप चीज़ याद रखेंगे। तो ये छोटे छोटे संकल्प आपको लेने हैं और इससे अपना जीवन बेहतर बनाना है। तो आशा करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। बाकी आप अभी StudyIQ पे न्यू ईयर सेल का पूरा लाभ ले सकते हैं, एसआईपी कोर्स का पार्ट हो सकते हैं जिसमें भी आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने मिलेंगे, लाइव कोर्सेज देखने मिलेंगे। तो इसकी फीस छह हज़ार नौ सौ निन्यानवे है, अभी के दौर पर दो तारीख तक रहेगा, तीन तारीख से ये बैच शुरू हो रहा है, तो न्यू ईयर सेल का फायदा उठा सकते हैं। बाकी आप पी टू आई बैचेस में भी जुड़ सकते हैं, इसकी फीस अभी भी मिनिमम है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। कोड आप यूज करना ना भूलें, मनीष लाइव मेरा कोड है, तो यूज करेंगे तो मिनिमम फीस होगी। इवन इन ऑप्शनल सब्जेक्ट आप भी इसको यूज कर सकते हैं, उसमें भी मिनिमम फीस है, बुक्स खरीद सकते हैं, टेस्ट सीरीज ले सकते हैं, सभी जगह भी न्यू ईयर सेल का आप लाभ ले सकते हैं। कोड यूज करना ना भूलें, मनीष लाइव। और बाकी कोई भी तरह के इश्यूज आते हैं तो मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स दिए हुए हैं, यहाँ पर आप जुड़ सकते हैं, क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ आपको सेशन समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी अगले सेशन में, तब तक के लिए ध्यान रखिए, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.